पथरीला सोना, कपड़ा खुलता है, अंतर मन कहानी संग्रह, ढलती सूरज की रोशनी, पूछो इस माटी से, मैं और मेरी कथाएं जैसी पुस्तकें जिन्होंने लोकप्रियता के नए आसमान छुए हैं। एक ऐसे सुप्रसिद्ध साहित्यकार की पुस्तकें जो हिंदी के विख्यात लेखक, व्यंग्यकार, नाटककार, उपन्यासकार तथा कहानीकार की पुस्तकें भी हैं। इन पुस्तकों के लाखों राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय पाठक भी हैं। आप है Ramdeo Dhoorundhur। मॉरिशस जैसे छोटे टापू को हिंदी की विशाल दुनिया में आपने एक खास स्थान दिया। जन्म 6 जून 1946, शिक्षा हिंदी कक्षा उत्तम, आयु छिहत्तर, रचनाएं अपने नाम पर बत्तीस रचनाएं। रामदेव जी नमस्ते।
नमस्ते।
Hindi Sahitya Mauritius Ka नामक कार्यक्रम में आपका हम स्वागत करते हैं। रामदेव जी, आपकी भाषा शैली के बारे में एक प्रश्न है कि अभी आपकी रचनाओं को पढ़ते समय ऐसा लगता है कि आपने ज़्यादातर तत्सम शब्दों का मानक हिंदी का प्रयोग किया है। इसके पीछे कोई विशेष कारण, जहाँ की हम एक मॉरिशस जहाँ पे बहुजातीय देश कहते हैं वहाँ पे रहते हैं, तो भाषा शैली के बारे में आपका बताइए।
रितेश जी, भाषा में मैं बहुत चौकन्ना रहता हूँ। जो आदमी पढ़ता है, देखिए, एक आदमी को जब हम अपनी रचना देते हैं, एक बेहतर दें कि वो लगे कि कुछ लिखा गया है, तो मैं ऐसा मानता हूँ कि एक लेखक जो लिखता है वो अपने लिए नहीं लिखता है, लिखता तो दूसरों के लिए है, लोगों तक उस रचना को जाना है। मैं ऐसा मानता हूँ कि भाषा के बारे में जो आपका प्रश्न है, मेरा विचार वहाँ तक जाता है कि मैं उपन्यास लिखने वाला आदमी हूँ, कहानी लिखने वाला आदमी हूँ, तो मेरी भाषा जो हो वो जनभाषा हो। जनभाषा का मतलब ये होता है जिस तरह से लोग बोलते हैं उस तरह की भाषा होनी चाहिए मेरी, मैं ऐसा मानता हूँ और वही लेखन मैंने किया है। और आपसे बड़ी निश्चलता से एक बात मैं कहूँ, आज मैं जहाँ हूँ मैं ऐसा मानता हूँ, ज़्यादातर मैं ऐसा मानता हूँ और मुझे मानना भी चाहिए कि हो सकता है दस प्रतिशत मैं मॉरिशस के लोगों के लिए लिखता हूँ, लेकिन निन्यानवे प्रतिशत मैं भारत के लोगों के लिए लिखता हूँ।
आज फेसबुक का ज़माना है, फेसबुक से मैं जुड़ा हुआ आदमी हूँ और लोग कहते हैं कि मैं उनके लिए लिखता हूँ, मैं भी ये स्वीकार करता हूँ। तो इस तरह से मैं कहता हूँ कि जो लोग मुझे पढ़ते हैं मॉरिशस में ठीक, और बाकी तो मुझे भारत में पढ़ा जाता है। अब जब भारत के लोग मुझे पढ़ते हैं तो देखिए संकट क्या होता है, मुझे ये ध्यान में रखना होगा कि मैं उनके लिए लिख रहा हूँ। फ़र्ज़ कीजिए कि मैं अपने रचना में क्रियोल के शब्द ज़्यादा जो आम तौर पर हमारे जीवन में वो बैठ गया है, यदि क्रियोल के शब्द मैं ज़्यादा डाल रहा हूँ तो समझने में कठिनाई होगी। तो इसलिए मेरी भाषा इस रूप में निर्धारित है कि जो भोजपुरी हमारे यहाँ है, मैं हिंदी और भोजपुरी का समन्वय करता हूँ। यथासंभव मैं भोजपुरी के शब्द लेता हूँ और उसका हिंदीकरण करता हूँ मैं, और मेरी भाषा सहज हो जाती है। और ये जो मानक की बात आपने उठाई, ये तो मानक आज चल रहा है, जब हमारे यहाँ कान ये कंप्यूटर का ज़माना हो जाने से आज हम मानक को जान रहे हैं। लेकिन एक ज़माना था जब मैंने लेखन शुरू किया था, ये मानक की बात नहीं थी। देखिए मॉरिशस शब्द आज लिखा जाता है, म में बड़ा इस तरह से लिखा जाता, लेकिन हमारे समय में मॉरिशस चार पांच तरह से लिखा जाता था। समझते हैं, मानक की बात ही नहीं थी। तो ये मानक जो है ना, ये व्याकरण का एक निर्धारण है। मानक व्या, व्याकरण का एक निर्धारण है, वो हमको देता है। लेकिन जो लेखक होता है उसको मानक के दायरे को तोड़ना पड़ता है। मैं कहानीकार हूँ, उपन्यासकार हूँ, मैं मानक को तोड़ता हूँ। मानक जो है ना, वो हमको एक सुनिश्चित भाषा देती है, और जो लेखक होता है उस भाषा से हटकर अपनी भाषा पर उतरता है, इसीलिए भाषा में ये सारा कुछ थोड़ा आ जाता है।
कभी कभी ऐसा हम सोचते सोच सकते हैं कि जो लेखक होते हैं वो सभी सिद्धांतों को तोड़ कर पार करके अपने विचार को प्रकट करते हैं। जैसे कहा जाता है कि जहाँ न पहुँचे रवि वहाँ पहुँच जाते हैं कवि।
एकदम सही, एकदम सही, बड़ी अच्छी बात आपने की है। और ये जब तक एक लेखक तोड़ता नहीं है, देखिए एक नदी होती है, नदी दो तट है उसके, उसकी एक मर्यादा है, उसको उसी में बहना है। नदी उसी में बहती है, बहती रहती है, बहती रहती है। लेकिन मुझे लगता है कभी-कभी नदी को रंज चढ़ता है, क्रोध आता है, इसीलिए उसका तूफान होता है, उसकी सीमा पार करने वाली नदी हो जाती है। आप देखिए बाढ़ आ जाती है। तो एक लेखक भी यही होता है, सीमा को वो तोड़ता है।
रामदेव जी, यहाँ पे एक प्रश्न मैं पूछना चाहूँगा। आपने ज़्यादातर हिंदी साहित्य की अनेक विधाओं में अपनी कलम चलाई है, जैसे उपन्यास, नाटक, व्यंग्य, अ, कहानी, क्षणिका भी आप लिखते हैं।
हाँ।
तो उपन्यास से क्षणिका तक तो आप कैसे करते हैं? एक सागर को एक छोटे से कटोरे में आप उसको डाल देते हैं, तो इसके पीछे प्रक्रिया क्या है?
रितेश जी, सही है कि जब देखिए, मैंने कहानी से शुरू किया, मैंने कहानी लिखी, तमाम कहानियाँ मैं लिखी, तो उसके बाद जब उपन्यास पर मेरा ध्यान गया तो समझिए कि सही है, एक छोटी धारा थी, धारा थोड़ी विस्तृत हो गई। इसके बाद मैंने लघु कथाएं लिखना शुरू किया और मेरी चार हज़ार तक लघु कथाएं हैं। अब लघु कथा से भी कमतर शब्दों में मैंने क्षणिका लिखना शुरू किया। एक मेरी परीक्षा है ये, समझते हैं कि उतनी बड़ी चीज़ मैं लिखता हूँ, उपन्यास लिखता हूँ जिसमें दो लाख शब्द हैं। मेरा पथरीला सोना उपन्यास जो है ना, उसमें दो लाख शब्द है एक खंड में, सात खंड है, चौदह, आप समझिए कितना हो जाता है ये। लेकिन मेरी एक परीक्षा थी कि वो बड़ी चीज़ मैं लिखता हूँ तो उसमें मैं बड़े विचार देता हूँ। और मैंने जब क्षणिका लिखना शुरू किया, जैसा कि आपने कहा, ये एक सामने में है, ये ये देखिए मैं बता रहा हूँ, छोटे छोटे समंदर।
हम्म क्षणिका है ये।
ये ये जैसा कि आपने कहा ना, समंदर को मैं समेटता हूँ, तो ये क्षणिका वाली किताब है ये, कि वो तो समुद्र है और समुद्र को मैंने छोटे छोटे समंदर बना दिया है।
रामदेव जी, आपकी क्षणिकाओं में से एक हमें सुना दीजिए।
ज़रूर मैं सुना देता हूँ। आप देखिए, उपन्यास सुनाने की बात नहीं है कि क्षणिका, ये छोटी छोटी क्षणिका मेरी दो क्षणिका संग्रह है और ये इसके समझिए हज़ार क्षणिकाएँ हैं, दोनों में हज़ार क्षणिकाएँ, और फेसबुक में पाँच सौ क्षणिकाएँ मैं दे चुका हूँ।
हम्म
पाँच सौ तक क्षणिकाएँ मैं फेसबुक में दे चुका हूँ। और आपके प्रश्न के आधार पर मैं एक क्षणिका सुनाता हूँ और ये मैं कोशिश करता था कि क्षणिका सौ शब्दों के आसपास हो, ज़्यादा ना हो, कम हो, पचास शब्दों में मैं कहानी बोलता हूँ।
बिल्कुल। अच्छा। सुनने के लिए लालायित है।
जुए में लाखों रुपये मिलने की खुशी में दोनों ने खूब शराब पी। एक ने खेलने में बेईमानी की थी, दूसरे ने यह जानने के बाद रिवॉल्वर से उसकी हत्या कर दी, पर उससे पश्चाताप हुआ। चाहे बेईमानी हुई थी, लेकिन जीता तो वह भी था। उसको पश्चाताप इतना हुआ कि उसने स्वयं को गोली मारकर आत्महत्या कर ली। पर वास्तविक जीवन में दोनों ने न जुआ खेला था और न बेईमानी हुई थी। शराब का नशा उतरने पर दोनों जिंदा थे और हाथ मिलाकर अपने अपने घर की दिशा में चले जा रहे थे।
क्या बात।
इसमें बहुत बड़ा अर्थ है।
सच्चाई को एक मतलब सौ शब्द के अंतर्गत आपने डाल दिया।
जी हाँ, एक कहानी की व्याख्या आप देखिए कि शराब पीने के अंतर्गत कि शराब का नशा जब दिमाग में चढ़ जाता है तो आदमी वहाँ तक उतर जाता है कि हत्या तक को कर दे, और वो हत्या हो गई, लेकिन जब नशा उतर जाता है दोनों सामान्य रूप से हाथ में हाथ डाले घर जा रहे।
समाज की सच्चाई है ये।
हाँ, ये हाँ, उफान आ जाती है, लेकिन वो उफान उतरती भी है और आदमी अपनी आदमियत में लौटता है इस छोटी सी क्षणिका का। और इस पर बड़ी प्रतिक्रिया हुई थी।
रामदेव जी, यह हम जानना चाहेंगे, आपका कोई आदर्श लेखक हुआ करते थे या फिर अभी भी है?
जी हाँ, मेरे तमाम आदर्श लेखक हुए हैं। और ये प्रश्न जब आपका आ गया तो मैं एक छोटी अपनी एक बात के साथ आपका उत्तर देता हूँ कि मैं मेरी हिंदी की पढ़ाई तो लगभग लॉन्ग माउंटेन में, जहाँ पर व्याकरण सम्मत हिंदी मैंने सीखी, वहाँ मैं जाता था हिंदी भवन पढ़ने। तो वहाँ पर ये प्रेमचंद की, महादेवी वर्मा की, जैनेन्द्र की, भगवती चरण वर्मा की, इन लोगों की तस्वीर लगी होती थी और इन लोगों की पुस्तकें, और उन ज़माने की यही पुस्तकें होती थीं। तो ये पढ़ने का मेरा चस्का लग गया था और वहीं से मैंने ये गोदान उपन्यास पढ़ा था। तो गोदान समझे कि मेरे दिमाग में चढ़ के, क्योंकि मैं कहानी लिखता हूँ, प्रेमचंद की कहानियाँ मैं पढ़ता था, तो ये मेरे दिमाग में काम करता था। और ये जो बात मैं आपको सुनाना चाहता हूँ, मेरे दिमाग में हमेशा रहा था कि कभी मैं भारत जाऊँ तो मैं प्रेमचंद का गांव देखने जाऊँगा।
क्या बात।
ये मेरे दिमाग में हमेशा रहा था। तो ऐसा हुआ कि जब मुझे पुरस्कार दिया गया, मुझे राय मुझे ये बुलाया गया था बनारस बुलाया गया था पुरस्कार के लिए। तो मैं जब वहाँ गया तो मेरे एक बड़े अच्छे मित्र थे, और यदि प्रोग्राम उनके तक पहुँचे तो उन्हें खुशी होगी। मैंने उनसे कहा, उनका नाम है सदानंद शाही। मैंने कहा, बड़े मास्टर हैं, लेखक हैं, मैंने कहा कि शाही जी, बनारस में तो हम हैं, मैं प्रेमचंद का गांव देखना चाहता हूँ। तो कहा धुरंधर जी व्यवस्था हो जाएगी। उन्होंने एक मित्र से कहा कि व्यवस्था कर देते हैं। तो बनारस बीएचयू से व्यवस्था हो गई, श्री विलेज में हमको जाना था। तो कहा दूर नहीं है, एक चालीस मिनट में हम पहुंच गए लमही। प्रेमचंद का वो गांव है, प्रेमचंद वहीं रहे थे। अब उनको ये बड़ा विस्तार दे दिया गया, उनकी सारी पुस्तकें वगैरह रखा गया है। तो जब मुझे वहाँ उतारा गया तो मैं देख रहा हूँ कि गोदान में जो होरी है, धनिया है, उसका बेटा गोवर्धन है, उसकी बेटी सोना है, रूपा है, इन सब के होरी का बैल है, उसकी कुदाल है, उसका मकान है, वो सब चित्रित है। तस्वीर तस्वीर नहीं, मूर्तियों में वो है सामने में। तो मैंने वो जो देखा लम्ही में, मैं चौंक गया और भीतर जाकर मैंने देखा। तो मैं दो बातें जोड़ रहा हूँ यहाँ कि एक तो मैं प्रेमचंद को पढ़ता था और वो मेरी आत्मा में बैठ गए थे, तो उनके हिसाब से मैंने उपन्यास लिखना शुरू किया था। और दूसरी बात ये रही कि कालांतर में जब मैं ये गया तो ये बाद की बात हो जाती है, तो मेरे आदर्श लेखक जो रहे वो प्रेमचंद ही रहे हैं। प्रेमचंद से ही मैंने सीखा और समझिए कि प्रेमचंद को ही मैंने अपने देश में जिया जिया है। और भारत में तो ऐसा भी कहा जाता है, मॉरिशस का प्रेमचंद Ramdeo Dhoorundhur, तो मेरे लिए एक बड़ा अलंकर हो, करण हो जाता है और ये मैं स्वीकार करता हूँ।
क्या हम ये कह सकते हैं कि जैसे प्रेमचंद जी उनकी कहानियों के विषय को सामाजिक विषय हम कहते हैं, आपकी रचनाओं के विषय को क्या सामाजिक विषय भी कह सकते हैं?
जी हाँ, जैसे कि आम तौर पर देखिए, लेखक अपनी बात नहीं लिखता है। कहानी उपन्यास की बात जब हो, ये आकाश की चीज़ नहीं है, ये धरती की चीज़ है। हम धरती की चीज़ लिखने वाले लोग हैं। मैं मैं कहानीकार हूँ और कहानी ही उपन्यास है, ये कहानी ही है, ये क्षणिका कहानी ही है लघु कथा, ये कहानी से बाहर की चीज़ नहीं है, ये सारे तत्व इसी में है। तो मैं ऐसा मानता हूँ कि ज़मीन की चीज़ ही तो हम लिख रहे हैं और ये बाहर की चीज़ नहीं है, इसी में हम डूबे हुए हैं और इसी का लेखन तो हम करते चल रहे हैं। और मैं ऐसा समझता हूँ कि समाज से बाहर जाकर जो लेखक करता है तो वो काल्पनिक भी बहुत हो जाता है। उपन्यास में, कहानी में ये ज़्यादा चलता नहीं है। हमको इसी के अंतर्गत रहकर इसी को केंद्र बनाकर इसको लिखना पड़ता है और मेरा लेखन यही है रितेश।
आपके लेखन ने आपको कौन-कौन से बड़े-बड़े अनुभव लाकर दिए हैं?
अनुभव तो विशाल होते चल रहे हैं। आज भी अनुभव का दायरा मेरे सामने खुला है। देखिए, दो बातें होती हैं। एक जो होता है वो लेखक का विषय होता है और एक जो नहीं होता है वो भी लेखक का विषय है। तो दोनों स्थितियों के बीच में आप मुझको पाएंगे। जो हो रहा है वो मैं लिखता हूँ अपनी भाषा में, अपनी शैली में, उसे उतारने का मैं प्रयास करता हूँ। लेकिन जो नहीं है वो भी मैं लिखने का प्रयास करता हूँ। भविष्य कैसा होगा, कैसा होना चाहिए, ये सारी बातें होती हैं। जो नहीं होता है और जो होता है, इन दोनों का समन्वय किया जाता है लेखन में, मैं ऐसा मानता हूँ।
जब यहाँ पे आते हैं कारोलिन, जहाँ पे आप रहते हैं, आपके घर में आते हैं तो देखते हैं बहुत सारे चित्र है, अवार्ड्स भी है, तो इन अवार्ड्स के बारे में थोड़ा सा हमें बताइए।
मुझे बड़ी प्रसन्नता है कि आप मेरे ये जो अवार्ड हैं, जो सम्मान हैं, इसकी बात आप कर रहे हैं।
मुझे बहुत दिनों से सम्मान मिलता आ रहा है और मुझे पहला जो विशेष सम्मान मिला था, विशेष जिसे मैं कह रहा हूँ, वो 2003 में मुझे मिला था कि जो विश्व हिंदी सम्मेलन होता है, मतलब देश देश में, तो सूरीनाम में ये सम्मेलन आयोजित हुआ था। यहाँ से बहुत दूर होता जाना पड़ता है। वो उसका चित्र है, यदि आप वो है मेरे पास समान चिन्ह है, यदि आप उसको ले लेंगे तो अच्छी बात होगी। तो मुझे भारतीय उच्चायोग से मुझे ये सूचना मिली थी कि मुझे सूरीनाम में सम्मानित किया जाएगा और टिकट वगैरह वो देंगे, मुझे जाना होगा। तो यहाँ से फ्रांस जाना पड़ा था, फिर वहाँ से हम गए थे हॉलैंड, उसके बाद काफ़ी दूर है और स-, अ, समय का अंतर लगभग आठ नौ घंटे है। तो मुझे पहला पुरस्कार वहाँ मिला था, जो स-, बहुत बड़ा पुरस्कार रहा था। और उसके बाद तो मुझे पुरस्कार समझे कि हर स-, साल, अ, ये मिलता चल रहा है। एक दूसरा जो विशेष, अ, सम्मान मुझे मिला था वो लखनऊ से मुझे मिला था, वो हिंदी केंद्र की ओर से। उसमें मुझे एक लाख पैसा दिया गया था, एक लाख पैसा दिया गया था और मुझे बुलाया गया था, बड़े सम्मान के साथ वो मुझे पुरस्कार दिया गया था। और जो एक विशेष सम्मान मुझे मिला है उसकी चर्चा मैं आपसे करता हूँ। ये है इफ्को सम्मान इसको कहा जाता है और ये संचालित होता है दिल्ली में। तो ये, ये सम्मान मुझे 2017 में, अ, 17 में मुझे ये सम्मान मिला था। और आपको आश्चर्य नहीं होना चाहिए कि इसमें 11 लाख पैसे का प्रावधान था।
उस सामान लेने के लिए आप अपनी पत्नी के साथ गए थे।
ना ना, वो जो बात मैंने की आप सूरीनाम वाली बात, वो टिकट तो मैंने आपसे कहा कि मुझे पूरा खर्च दिया गया था, रहने का सारा कुछ खर्च उनका था। वो जाने के लिए सपना है, लाख से पैसा लगेगा, तो हिंदी ने मुझे ये दिया था। और ये जो 11 लाख वाली बात मैं कर रहा हूँ, आपको आश्चर्य हो, जब इन्होंने मुझे पत्र, अ, सूचित किया कि एक बार ये सामान के लिए मुझे ये लोग बुला रहे हैं, तो मुझे इस तरह से उत्तर दिया गया कि मुझे पत्नी के साथ बुलाया जा रहा है।
हम्म।
इसका मतलब ये हुआ कि मेरी पत्नी को भी टिकट ये लोग दे रहे हैं और कहा कि आप फर्स्ट क्लास में आइए, हम भुगतान आपको करेंगे।
क्या बात, बहुत बढ़िया।
तो मेरा एक नाती इंग्लैंड में वो स्कॉलरशिप पर पढ़ रहा था, छात्रवृत्ति मिली थी, लोरेट है, वो पढ़ रहा था। तो मैं थोड़ा हिचक रहा था, तो मैंने कहा कि मैं उसको बुलाऊंगा। कहा ठीक है आप बुलाइए, उसको भी हम टिकट देंगे।
हम्म।
तो हमको तीन टिकट मिले और हम जब वहाँ पहुँचे, वो आ गया, हमको बढ़िया होटल में रखा गया। मुझे नहीं पता कि उन्होंने खर्च कितना किया हो। और भव्य, मुझे तो आश्चर्य होता है कि हिंदी को इस तरह से सम्मानित किया जा सकता है भारत में। ये आप मेरा इंटरव्यू ले रहे हैं, भाई बड़ी निश्चलता और सत्यभाषी होकर मैं आपके सामने ये बात रहा, रख रहा हूँ। जब हम पुरस्कार लेने जा रहे थे रितेश जी, मेरा नाती कह रहा है, नाना देखो क्या बात है। तो मैं देख रहा हूँ एक पूरे रास्ते में मेरा चित्र लगाया गया है।
क्या बात।
ये जो मेट्रो का कलम होता है, वो खंबा होता है, मेरा बड़ा बड़ा चित्र वो मेरे साथ है। बीस पच्चीस चित्र लगाए गए हैं और वहाँ पर जाने पर मुझको ये पुरस्कार मिला।
कह सकते हैं ये सब हिंदी ने आपको दिया है।
हाँ, मैं यही वहीं लौट रहा हूँ कि हिंदी ने मुझे ये दिया है, इसीलिए मैं हिंदी का वंदन करता हूँ और मैं ऐसा मानता हूँ कि हिंदी में ही मुझको जाना है। और मैं ये भी कहता हूँ रितेश जी, मैंने हिंदी में अपने देश को नाम दिया है। मैं ऐसा भी कहता हूँ, हिंदी ने जब इतना आपको दिया है तो हिंदी को मैं कैसे छोड़ सकता हूँ? मेरा लेखन जारी रहेगा।
आपका कथन सार्थक सिद्ध होता है यहाँ पे कि आप अपने देश का एक अटूट सिपाही है, हिंदी का एक अटूट सिपाही है।
जी हाँ, मैं ऐसा मानता हूँ। वो बात वहीं पर लौटती है, अटूट सिपाही। उन दिनों मैंने जब कहा हो, हो सकता है मैंने एक जोश में कह दिया हो, लेकिन आज तो ये मेरी आत्मा में रस बस गया है कि मैं एक अटूट सिपाही हूँ हिंदी का। जब इतना कुछ होता है, और देखिए मैं बार बार जहाँ भी जाता हूँ मुझे सम्मान दिया जाता है ना, तो मैं ये कहता हूँ कि एक बड़ी बात मैं कहता हूँ, ये इफ्को सम्मान जो ग्यारह लाख वाला था, वहाँ मैंने कहा था कि मैं अपने देश में, देखिए मैं आपको क्या कह रहा हूँ, मैं अपने देश में शब्दों के बीज बोता हूँ, मैं अपने देश में शब्दों के बीज बोता हूँ और भारत में फसल काटने आता हूँ। ये जब सम्मान के अंतर्गत मैंने कहा था कि हॉल जो था तालियों की गड़गड़ाहट होने लगी थी, इतनी तालियां बजी थी कि Ramdeo Dhoorundhur ने कहा कि अपने देश में शब्दों के बीज वो बोता है और भारत में फसल काटने आता, वही मैं फसल काटने गया था।